पहली बार किसी राज्य में विधान सबाद चुनाओ होने जा रहा है दो राज्यों में विधान सबाद चुनाओ एक ही दिन है और काउंटिंग भी एक दिन जहां एक तरफ बीजेपिक लिए चुनौतियां हैं वहीं दूसरे तरफ कॉंग्रेस के लिए चुनौतियां कहीं जादा है फॉरन पार्टियों ने अपने अपने दावे शुरू कर दिये कॉंग्रेस की पूरी त्यारी है और जो महौल है आज परदेश में जिस परकार से हरवर का समर्थन मिल रा है हमने जैसे पूरे अर्याने में गें मैं और अधक्षी इसाब पूरे अन्याने में हम मीटिंग भी करके आए और 65 के करीब हमने जनसभाई की हैं और जिस परकार से जन समर्थ मिल्रा हमारे को उसके आदार में कह सकता हूँ यह हर्याने में तीसरी बार कॉंगर्स पार्टी की सरकार बनने जा रही है केवल मातर एक विकलब है इस परदेश में इंडियन नेशनल लोगदल पार्टी और हम अपने पूर्ण बहुमत के साथ परदेश में सरकार बनाएंगे यह संदेव वाली बात नहीं है निश्चित रूर से स्पष्ट बहुमत से भारती जनता पार्टी की सरकार हर्याना के अंदर बनाएंगे दुनिया की कोई ताकच इसे रोक नहीं सकते हर्याना और महराष्ट दोनुवो राज्ये हैं जहां अरसे से काउंग्रेस का बिश है हर्याना में वो 10 साल से हुकूमत कर रही है जबकि महराष्ट में 15 साल से काउंग्रेस और नसीपी की साज्छ सरकार है इसलिए ये बड़ा सवाल है कि क्या दिल्ली की कुर्सिक होने के बाद कॉंग्रेस के ये किले भी बिखरेंगे दोनों राज्यों में सत्ता विरोधी रुजहान इसकी एक वजह हो सकता है लेकिन उसे बड़ी वजह दोनों राज्यों में सताधारी दलों में अंदुरूनी घमासान है हर्याना में मुखमंतरी हुडा के ही खिलाफ कॉंग्रेस के कई बड़े नेता पार्टी छोड़ चुके हैं जबके महराष्ट में कॉंग्रेस और NCP अकसर विरोधियों के तरह लड़ते और एक दूसरे पर आरोप लगाते नजर आए हैं महराष्ट में सीटों के बटवारे पर भी कॉंग्रेस NCP में तनातनी है पंद्रह साल से हम महराष्ट में सरकार चला रहे हैं मिल जूर कर केंडर में भी साथ हैं हम तो वो सिलसला चलता रहेगा हाला कि इस सीटों का जगड़ा विपक्ष में भी है विधान सभा में ज्यादा बड़ा हिस्सा लेने वाली शिवसेना को इस बार बीजेपी से सक्त मोलतोल करनी पड़ रही है जबकि हर्याना में विश्णोई से कॉंग्रिस का तालमेल तूट चुका है और हर्याना में बीजेपी के पहली लिस्ट के बाद पार्टी में बिलकुल बगावत जैसे हालात है लेकिन बीजेपी का होसला 2014 के लोकसभा चुनाओं ने बढ़ा रखा है उसे लग रहा है मोदी लहर उसे बिना किसी सहारे के पार लगा देगी इसलिहार से ये चुनाओ नरेंदर मोदी के लिए भी एक इमतिहान है लोगसबा चुनाओं के बाद बीजेपी और पधार मंतरी नरेंद्र मोधी के लिए ये चुनाओ पहला बड़ा इम्तिहान होंगे राज्यसबा में अपनी ताकत बढ़ाने की जुगत में बीजेपी इन चुनाओं में अपना सब कुछ जोग देगी इसमें कोई शक नहीं चंडिगर से आनंद पतेल एंडी टीवी इंडिया टूजी मामले में अब सीए जी विनोध राए की किताब में लगाए आरोपों के बाद से सियासत तेज हो गई है कॉंग्रेस ने कहा है कि राए के आरोप राजनिती से प्रेरित है जबकि बीजेपी ने यूपीए के घुटालों के बारे में कॉंग्रेस अध्यक्ष से जवाब मांगा है अपनी किताब जारी होने से पहले पूर्व सीए जी विनोध राए ने सियासी तूफान खड़ा कर दिया है रायन ने का कि कॉंगरिस के तीन सांसरदों अश्वनी कुमार, संजे निरुपम